Hello students, welcome to our channel Shweta Study Point. Students, आज का हमारा टॉपिक है जनसंख्या विस्फोट। आज के हमारे इस वीडियो में हम जनसंख्या विस्फोट और जनसंख्या विस्फोट के कारणों के विषय में जानेंगे। तो आइए जानते हैं इस विषय में। निश्चित भूभाग, जनसंख्या और प्रभुसत्ता एक राष्ट्र के आवश्यक तत्व हैं। इनमें जनसंख्या का स्थान सर्वोपरि है। किसी राष्ट्र की वास्तविक शक्ति प्राकृतिक संसाधन न होकर क्रियाशील और प्रबुद्ध जन होते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि निश्चित भूभाग, जनसंख्या और प्रभुसत्ता एक राष्ट्र के आवश्यक तत्व होते हैं, फिर चाहे वह राष्ट्र कोई भी हो। इनमें से जनसंख्या का स्थान सर्वोपरि होता है, अर्थात सबसे ऊंचा होता है, क्योंकि किसी भी राष्ट्र की वास्तविक शक्ति प्राकृतिक संसाधन न होकर क्रियाशील और प्रबुद्ध जन होते हैं। जनसंख्या राष्ट्र की परिधि में निवास करने वाले कुल बच्चों, युवकों, वृद्धों और स्त्रियों की संख्या को कहा जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि किसी भी राष्ट्र की सीमा के अंदर जो बच्चे, युवक, वृद्ध और स्त्रियां निवास करती हैं, उन्हीं बच्चों, युवकों, वृद्धों और स्त्रियों की संख्या को जनसंख्या कहा जाता है। जनसंख्या के अध्ययन में उनके आकार, संरचना और वितरण का ध्यान रखा जाता है। अधिकांश विद्वानों का यह कथन है कि जनसंख्या विस्फोट एक सामाजिक व्याधि है। जन्म दर का बढ़ना तथा मृत्यु दर में गिरावट आ जाना जनसंख्या विस्फोट का मुख्य कारण है। दूसरे शब्दों में कहें तो अधिकतर विद्वान जनसंख्या विस्फोट को एक सामाजिक व्याधि मानते हैं, अर्थात एक ऐसा रोग मानते हैं जो समाज को अत्यधिक नुकसान पहुंचा रहा है। इन विद्वानों का यह कथन है कि जन्म दर के बढ़ने से तथा मृत्यु दर में गिरावट आने से अर्थात मृत्यु दर में कमी आने से जनसंख्या विस्फोट होता है। दूसरे शब्दों में कहें तो जनसंख्या विस्फोट का प्रमुख कारण जन्म दर का बढ़ना तथा मृत्यु दर में गिरावट आना माना जाता है। भारत में जनसंख्या विस्फोट की स्थिति बहुत गंभीर है। माल्थस ने कहा था कि जनसंख्या को यदि अबाध गति से बढ़ने दिया जाए तो वह पच्चीस वर्षों में दोगुना होने की प्रवृत्ति रखती है। दूसरे शब्दों में कहें तो माल्थस का यह मानना है कि जनसंख्या को यदि इसी प्रकार बिना किसी नियंत्रण के तीव्र गति से बढ़ने दिया जाए तो जनसंख्या पच्चीस वर्षों में दोगुना होने की प्रवृत्ति रखती है, अर्थात पच्चीस वर्षों में जनसंख्या दोगुनी हो सकती है। यदि समय रहते जनसंख्या विस्फोट को नहीं रोका गया तो भारत की आर्थिक प्रगति ठप पड़ जाएगी, योजनाबद्ध विकास कार्य अवरुद्ध हो जाएंगे और नागरिकों का जीवन दयनीय बन जाएगा।
दूसरे शब्दों में कहें तो अधिकतर विद्वानों का यह मानना है कि अगर समय रहते जनसंख्या विस्फोट को नहीं रोका गया तो जनसंख्या विस्फोट से समाज को अत्यधिक हानि पहुंचेगी, जैसे कि देश की आर्थिक प्रगति ठप पड़ जाएगी, अर्थात आर्थिक प्रगति में बाधा आएगी, योजनाबद्ध विकास कार्य रुक जाएंगे। कहने का तात्पर्य यह है कि देश के विकास के लिए जो योजनाबद्ध कार्य हो रहे होंगे उनमें बाधा आएगी और इसके साथ ही साथ देश में रहने वाले नागरिकों का जीवन दयनीय बन जाएगा। कहने का तात्पर्य यह है कि देश में रहने वाले नागरिकों को भी अत्यधिक मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। आइए अब जानते हैं जनसंख्या विस्फोट के कारणों के विषय में। जनसंख्या विस्फोट का पहला प्रमुख कारण बाल विवाह माना जाता है। अधिकांश विद्वानों का यह कथन है कि भारतीय समाज में परंपरागत रूप से बाल विवाह की प्रथा का प्रचलन था। यद्यपि आज इसे कानूनी रूप से समाप्त कर दिया गया है, तथापि अनेक राज्यों जैसे राजस्थान, मध्य प्रदेश इत्यादि में बाल विवाह अथवा कम आयु में विवाह का प्रचलन है। दूसरे शब्दों में कहें तो भारतीय समाज में परंपरागत रूप में बाल विवाह की प्रथा का प्रचलन था, अर्थात परंपरागत रूप से भारतीय समाज में बच्चों का विवाह कम आयु में ही करवाया जाता था। यह सत्य है कि आज इस समय में भारतीय कानून द्वारा इस प्रथा को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया है, लेकिन इसके पश्चात भी अनेक ऐसे राज्य हैं जैसे कि राजस्थान, मध्य प्रदेश इत्यादि में अभी भी बाल विवाह अर्थात कम आयु में बच्चों का विवाह होता है। विद्वानों का यह मानना है कि बाल विवाह के कारण प्रजनन के लिए अधिक समय मिल जाता है, जिससे बच्चों की संख्या अधिक हो जाती है, अतः इसके कारण भी समाज में जनसंख्या विस्फोट होता है। संयुक्त परिवार प्रणाली भी जनसंख्या विस्फोट का एक कारण माना जाता है। अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि संयुक्त परिवार में माँ बाप बच्चों को बोझ नहीं समझते, क्योंकि संयुक्त परिवार में बच्चों को पालना भार नहीं होता। दूसरे शब्दों में कहें तो क्योंकि संयुक्त परिवार में अत्यधिक सदस्य होते हैं जो बच्चों की देखभाल अच्छे से कर लेते हैं, अतः इसी कारण संयुक्त परिवार में माँ बाप बच्चों को बोझ नहीं मानते और दंपति बच्चों के जन्म पर रोक नहीं लगाते। यही कारण है कि भारत की संयुक्त परिवार प्रणाली भी जनसंख्या विस्फोट के लिए उत्तरदायी है। जनसंख्या विस्फोट का एक प्रमुख कारण पुत्र का महत्व भी माना जाता है, क्योंकि भारतीय समाज में विशेष रूप से हिंदुओं में पुत्र का विशेष महत्व है। हिंदू समाज में यह माना जाता है कि पुत्र प्राप्ति से ही व्यक्ति पिता के ऋण से उऋण हो सकता है, अर्थात व्यक्ति पुत्र प्राप्ति करके ही पिता का जो ऋण है उस पर वह उसे उतार सकता है। अतः इसी कारण लड़के की आशा में परिवार की वृद्धि होती जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप समाज में जनसंख्या दर बढ़ती है।
अशिक्षा भारतीय समाज में जनसंख्या विस्फोट का एक प्रमुख कारण है। अधिकांश विद्वानों का यह कथन है कि भारतीय समाज में लगभग चौहत्तर दशमलव शून्य चार प्रतिशत जनसंख्या ही शिक्षित है। अतः इन विद्वानों का यह मानना है कि अशिक्षा के कारण व्यक्ति परिवार नियोजन का महत्व नहीं समझ पाते तथा संतान नियंत्रण का अर्थात जन्म दर को नियंत्रण करने का कोई भी प्रयास नहीं करते, जिसके परिणाम स्वरूप जनसंख्या में वृद्धि होती है। निम्न जीवन स्तर भी जनसंख्या वृद्धि का कारण माना जाता है, क्योंकि बच्चों को आर्थिक दृष्टि से उपयोगी समझा जाता है। जन्म व मृत्यु दर में असंतुलन जनसंख्या विस्फोट का एक प्रमुख कारण है। अधिकांश विद्वानों का यह कथन है कि भारत में चिकित्सा संबंधी सुविधाओं में बड़ी तीव्रता से वृद्धि हुई है। अनेक महामारियों पर नियंत्रण कर लेने के कारण मृत्यु दर कम हुई है। ऊंची जन्म दर और स्वास्थ्य सुविधाओं में संरचनात्मक विकास के परिणाम स्वरूप घटती हुई मृत्यु दर भारत में जनसंख्या विस्फोट का प्रमुख कारण है। दूसरे शब्दों में कहें तो अधिकतर विद्वानों का यह कथन है कि भारत में चिकित्सा संबंधी सुविधाएं बड़ी ही तीव्रता से बढ़ रही हैं। भारत में चिकित्सा क्षेत्र में अत्यधिक विकास होने के कारण अर्थात तीव्रता से विकास होने के कारण भारत ने अनेक महामारियों पर नियंत्रण कर लिया है, जिसके परिणाम स्वरूप देश में मृत्यु दर में कमी आई है। किंतु इसके विपरीत जन्म दर में किसी भी प्रकार की कोई भी कमी नहीं है। अतः इसी कारण ऊंची जन्म दर और स्वास्थ्य सुविधाओं में संरचनात्मक विकास के परिणाम स्वरूप घटती हुई मृत्यु दर भारत में जनसंख्या वृद्धि का एक प्रमुख कारण माना जाता है। जनसंख्या विस्फोट का एक कारण अंधविश्वास भी माना जाता है। अधिकांश विद्वानों का यह कथन है कि भारतीय समाज एक रूढ़िवादी समाज है। दूसरे शब्दों में कहें तो अधिकतर विद्वान भारतीय समाज को एक रूढ़िवादी समाज मानते हैं। इन विद्वानों का यह मानना है कि अंधविश्वास के कारण भारतीय समाज में निवास करने वाले व्यक्ति आज भी बच्चों को भगवान की देन मानते हैं। इससे भी जन्म दर में वृद्धि को प्रोत्साहन मिलता है, जिसके परिणाम स्वरूप समाज में जनसंख्या वृद्धि होती है। विवाह की अनिवार्यता भी जनसंख्या विस्फोट का एक प्रमुख कारण है। भारतीय समाज में विवाह को एक अनिवार्य धार्मिक संस्कार माना गया है, इस कारण प्रत्येक व्यक्ति विवाह करता है। दूसरे शब्दों में कहें तो भारतीय समाज में विवाह को एक अनिवार्य अथवा आवश्यक धार्मिक संस्कार माना गया है, जिसके कारण समाज का प्रत्येक व्यक्ति विवाह करता है, जिसके परिणाम स्वरूप जनसंख्या वृद्धि होती है। स्टूडेंट्स, ये थी जानकारी जनसंख्या विस्फोट के विषय में। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि आपको मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशंस मिल सके।